Greetings to all. Myself, Dr. LEENTA ARORA, Assistant Professor, Department of Botany, Government PG College Baran, Rajasthan. Today we are going to study about bamboo plant. आज हम बच्चों बाँस के पादप के बारे में स्टडी करेंगे। इससे पहले मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बाँस के बाद जनरल इंट्रोडक्शन आपको दिया था। Bamboo plant, botanical name Bambusa arundinacea, family Gramineae और पोएसी, यूजफुल प्लांट पार्ट तरुण प्रारोह, कल्म स्तंभ, वंशलोचन स्त्राव। ग्रोइंग रीजन इन इंडिया और एंड इन वर्ल्ड। भारत में, सॉरी, विश्व में भारत का बाँस उत्पादन में द्वितीय स्थान है। प्रथम स्थान पर चीन है, द्वितीय स्थान पर भारत का स्थान आता है। इन भारत में ये असम, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा में ये अधिकतर बाँस उगाने वाले देश हैं, राज्य, सॉरी राज्य हैं। इसके अलावा छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, अंडमान निकोबार में भी इसकी खेती की जाती है। राजस्थान में चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा में इसके सीमित वन हैं। सूटेबल सोइल, बाँस के लिए किस तरह की मिट्टी सूटेबल होती है, किस तरह की मृदा में इसकी अच्छी ग्रोथ होती है। बाँस के लिए आर्द्र, उपयुक्त जल निकासी वाली चिकनी दोमट मृदा सर्वा, सर्वा, सर्वाधिक उपयुक्त होती है। और इसके लिए टेम्परेचर 10 से 15 डिग्री सेंटीग्रेड इसके लिए सबसे बेस्ट टेम्परेचर होता है इसकी ग्रोथ के लिए। हमने इसकी जनरल मार्फोलॉजी, एक्सटर्नल मार्फोलॉजी और इसके स्ट्रक्चर के बारे में हमने स्टडी करी थी। बाँस का प्लांट आपको स्ट्रक्चर में नज़र आ रहा है। इसके फ्लावर्स की हमने स्टडी कर ली। अब हम नेक्स्ट हम आते हैं बेम्बू का प्रोपेगेशन, बाँस के पादप का प्रवर्धन। बाँस के पादप के प्रवर्धन के सबसे पहले हम कल्टीवेशन ऑफ बेम्बू पे आते हैं। बाँस की कृषि के लिए पहाड़ों की खाली ढलान वाली भूमि उपयुक्त होती है, जहाँ वर्षा का औसत काफ़ी उच्च होता है।
Bamboo propagation. The bamboo plant consist of three morphological part: the aerial part, the culm, the two underground part, rhizome and roots. Bamboo का पादप तीन मॉर्फोलॉजिकल पार्ट्स में बटा होता है। सबसे ऊपर तो एरियल पार्ट है जो कि कल्म है, नीचे अंडरग्राउंड पार्ट है जो राइजोम है और राइजोम से ही रूट्स निकलती हैं। A bamboo propagule must develop all three structure. Failure in development of any of these structure lead to failure of a propagule. Due to the scarcity of seed, bamboo is generally propagated by vegetative method. These include, these includes seeds, clump division, offset, rhizome, whole culm cutting, layering, culm segment cutting, branch cutting and tissue culture. बांस का प्रवर्धन जो होता है, प्रोपेगेशन होता है, मुख्यतः कायिक प्रवर्धन की विधि द्वारा किया जाता है। हालांकि बीजों से भी इसको उगाया जाता है, लेकिन कतिपय कारणों से बीजों का उपयोग व्यावसायिक खेती के लिए नहीं किया जाता। इसके कई कारण हैं, जैसे कि बीजों की अनिश्चित उपलब्धता, क्योंकि अधिकांश जातियों में प्रतिवर्ष बीज नहीं बनते हैं। बीजों की जीवन क्षमता जो वायबिलिटी होती है वो कम होती है। बीजांकुरण में लंबा अंतराल आ जाता है। बीज से कटान योग्य बांस बनने में सात से आठ वर्ष का समय लगता है, जबकि प्रोपगेशन, वेजिटेटिव प्रोपगेशन द्वारा ये बांस हमारे लिए तुरंत तैयार हो जाता है। अब हम बांस के प्रोपगेशन की विधियों का डिटेल में स्टडी करेंगे। Bamboo propagation, सबसे पहले अपन आते हैं क्लम्प डिवीज़न। वन से two year old plant are suitable. दिख रहा है आपको इसमें कट कर रखें, क्लम्प में कट लगा रखें जगह जगह। क्लम्प डिवीजन द्वारा इसका वेजिटेटिव प्रोपगेशन किया जाता है। ये आपको दिख रहा है कल्म कटिंग दिख रही है आपको, कल्म कटिंग द्वारा कर रहे हैं, वेजिटेटिव प्रोपगेशन कर रहे हैं। कटिंग ऑफ वन नोड, ये पिक्चर में आपको क्लियर नजर आ रहा है वन नोड कटिंग करते हुए। ये स्टेम कटिंग है, branch cutting, layering, tissue culture, ये आपको पिक्चर में नज़र आ रहे हैं।
सबसे पहले अपन आते हैं क्लम्प डिवीज़न। क्लम्प के छोटे टुकड़े करके और उसको एक से दो ईयर ओल्ड प्लांट सुटेबल होते हैं, उसको छोटे छोटे कट कर देते हैं, उसको ज़मीन में दबा देते हैं और उससे नए प्लांट का प्रोपगेशन होता है, नए प्लांट फूट जाते हैं। Bamboo propagation by culm culm cutting. इसमें हम क्या करते हैं, एक नोट को काटते हैं, भूमिगत पतंग या कलम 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 से उत्पन्न प्राथमिक द्वितीयक तृतीयक एक गांठ वाली टहनियों को काट कर कलमें तैयार की जाती हैं। सिंगल सिंगल आपको डायग्राम में दिख रहा है, कलम काट रहे हैं जहाँ से इसकी जड़ें निकल रही हैं। भूमिगत प्रकंद या कलम या गुच्छन से प्राथमिक द्वितीयक तृतीयक एक गांठ वाली टहनियों को काटकर कलमें तैयार कर ली जाती हैं। इन कलमों को भली भांति जुते हुए खेतों में बनाई हुई 25 से 25 सेंटीमीटर गहरी नालियों में लिटाकर देसी खाद व एक मुट्ठी सुपर फास्फेट के मिश्रण से अच्छी प्रकार ढक देते हैं। इन्हें रोज पानी दिया जाता है, लेकिन कोपलें फूटने पर पानी की मात्रा को कम कर देते हैं। एक से डेढ़ वर्ष में काटने योग्य फसल तैयार हो जाती है। कई बार एक के बजाय दो गांठों वाली कलम लेते हैं। इसके बीच बनने वाले भाग में एक छिद्र कर उसमें ग्रोथ हार्मोन्स का घोल भर देते हैं, जिससे कि इसका मूलन त्वरित वे स्वस्थ हो। ये तो हो गई आपकी कलम कटिंग, एक गांठ वाली या दो गांठ वाली कलम से इसका प्रोपगेशन। फिर आते हैं कलम सेगमेंटेशन और स्टेम कटिंग। कलम को अलग अलग छोटे छोटे सेगमेंट्स में पूरे में काट देते हैं। Two three healthy nodes with branches and buds are selected and planted vertically. दो तीन हेल्दी नोट्स को लेते हैं और ब्रांचेज को लेते हैं, उनको सेलेक्ट करते हैं काट के और उनको वर्टिकली प्लांटेड कर देते हैं। पिक्चर में तो आपको नज़र आ रहा है वर्टिकली प्लांटेड कर रखा है इन्होंने। Bamboo propagation by branch cutting, low survival rate and poor rooting, so restriction to thick walled bamboo variety जो हैं वो ब्रांच कटिंग द्वारा भी लगाई जाती हैं।
Bamboo propagation by layering, वायुदाब एयर लेयरिंग द्वारा इसको प्रोपगेशन किया जाता है, वायुदाब विधि द्वारा। ग्राउंड लेयरिंग भी की जाती है इसकी और स्टेम लेयरिंग भी की जाती है। Ground layering bent and left till new plant grow then cut. Stem layering में one two nodes cut and covered with suitable medium. Air layering में midway with receptacle is shown above. ये एयर लेयरिंग जो है ये पतले बांसों के प्रवर्धन के लिए उपयुक्त होती है, जिन्हें बिना तोड़े मोड़ा जा सकता है। डायग्राम में दिख रहा है आपको, बिना तोड़े इनको मोड़ रखा है, जिन्हें बिना तोड़े मोड़ा जा सकता है। इसके अंतर्गत बांस को मोड़कर भूमि में दबा दिया जाता है, वह इसको निरंतर गीला रखा जाता है। कुछ दिनों पश्चात दबाए हुए बांस की संधियों से नए पौधे प्रस्फुटित होते हैं, प्रस्फुटित होते हैं। कैसे एयर वो एयर एयर लेयरिंग कैसे करते हैं बच्चों? बांस के पतले बांस होते हैं, उनका प्रवर्धन के लिए उपयुक्त होती है विधि। उनको बिना मोड़े ज़मीन में दबा देते हैं, उनको निरंतर गीला रखते हैं। कुछ दिन पश्चात दबाए हुए बांस की संधियों से नए पौधे प्रस्फुटित होते हैं। Bamboo propagation by tissue culture, ये आपको दिख रहा है एक जार्स के अंदर टिश्यू बेम्बू प्लांट लगा रखे हैं। टिश्यू कल्चर आप तकनीक अपना रखी है। बांस के बहुगुणन की ये सबसे सर्वोत्तम व तीव्र विधि है। इस संवर्धन माध्यम में एक गांठ वाली सूक्ष्म कलमों को नियंत्रित वातावरण में रखा जाता है। पर्णों के निचले ऊतकों से भी बांस की वृद्धि की जा सकती है। परखनली व अन्य उपयुक्त पात्रों में माध्यम व वृद्धि हार्मोन की उपस्थिति में तीन चार सप्ताह में कर्तोत्तक से मूल व पर्ण युक्त नवजात पादप तैयार हो जाते हैं। ग्रोथ हार्मोन डालते हैं, तीन चार सप्ताह में एक्स प्लांट व रूट्स व पर्णयुक्त नवजात पादप तैयार हो जाते हैं, जैसा कि आपको जार के अंदर आपको नजर आ रहे हैं क्लियर। दृढ़ीकरण व दशानुकूलन के पश्चात इसे खेत में रोपित कर देते हैं।
टिश्यू कल्चर विधि जो होती है, ये अन्य विधियों की तुलना में अधिक लाभकारी होती है, क्योंकि सभी पौधे जो होते हैं इसके समान गुण वाले वे रोगमुक्त होते हैं। ये विधि द्वारा प्रयोगशाला में पूरे वर्ष भर पौधे तैयार किए जा सकते हैं। सीमित एवं कम स्थान में अधिक संख्या में पौधे तैयार किए जा सकते हैं। पौधों का परिवहन व निर्यात आसानी से हो जाता है। इसके अलावा भूस्तारिका या ऑफसेट द्वारा भी वेजिटेटिव प्रोपेगेशन किया जाता है। किसी पौधे की भूमि के सतह के समीप तने से उत्पन्न क्षैतिज छोटी लेकिन मोटे परमे वाली शाखा को ऑफसेट कहते हैं। ऑफसेट कैसे कहते हैं बच्चों? किसी पौधे के भूमि की सतह के समीप स्थित तने से उत्पन्न क्षैतिज छोटी लेकिन मोटे पर्व वाली शाखा को हम ऑफसेट कहते हैं। इसके शीर्ष पर वृद्धिशील ऊतक स्थित होते हैं। दूसरे शब्दों में हम अपन कह सकते हैं बच्चों, भूमि के पास से प्रकंद से निकला तीन चार गांठ युक्त वाला जड़ युक्त तना ऑफसेट कहलाता है। ऑफसेट को मुख्य राइजोम से अलग कर गड्ढों में रोप देते हैं। रोपण के एक वर्ष में ही इसमें काटने योग्य बाँस मिलते हैं। इसके अलावा एक मुरली विधि है, फ्लूट मेथड। इस मेथड में क्या करते हैं, हम पूरा के पूरा बाँस को लेते हैं, उसके पर्वों में जगह जगह छिद्र कर देते हैं। इन छिद्रों में पानी भरकर पूरे बाँस को खेत में टेढ़ा लेटा देते हैं, पूरा के पूरा वे मिट्टी की परत से ढक देते हैं। इसे मुरली विधि कहते हैं। कुछ समय पश्चात गांठ या पर्वसंधि से कोपलें निकलती हैं। वे इस विधि से वर्ष में कभी भी पौधे बनाए जा सकते हैं। इसके अलावा बाई सीड्स है, बीजों की जीवन क्षमता बहुत कम होती है, अतः बनने के तुरंत पश्चात इसकी बुआई कर, करने पर नई पौध तैयार की जा सकती है। एक सप्ताह में बीजों का अंकुरण हो जाता है, वे तीन चार माह में स्थानांतरण के योग्य पौधे तैयार हो जाते हैं। ये तो इसकी हो गई प्रोपेगेशन। इसके बाद हम आते हैं इसकी हार्वेस्टिंग पे। Mature bamboo culm are recognized by the formation of white spot on culm and lichens at the nodes. Mature bamboo को आप कैसे पहचानते हैं? इस पे वाइट स्पॉट बन जाते हैं इस पे, इससे आप इसको आसानी से पहचान सकते हैं।
Experienced growers can even recognize the bamboo with the sound in the stem when struck with a stone or back of the machete. जो इसके ग्रो, जो इसको उगाने वाले लोग होते हैं वो इसकी जो BAMBOO की आवाज़ जो आती है तने की, जो जिसको कि हम किसी पत्थर में मारते हैं तो जो आवाज़ आती है उससे पहचान लेते हैं कि ये मैच्योर हो गया है। If bamboo stem are covered with fungi and mosses entirely and the node appear whitish grey or even dry, it is sign that the culm are over mature. अगर BAMBOO के स्टेम फंजाई में मॉस से, मॉसेस से कवर हो जाता है और इसका नोड जो है वो वाइट ग्रेश हो जाता है और ड्राई सा हो जाता है, तो इसका मतलब है कि BAMBOO जो है ये ओवर मैच्योर हो चुका है। BAMBOO felling and handling. Cut the bamboo just above the first और सेकंड नोड अबव ग्राउंड लेवल। ज़मीन के पहले या दूसरे हिस्से से इसको, दूसरे नोड से इसको काटना चालू करते हैं विद ए मैचेट और saw. This way there is no receptacle in with rain water can collect. Avoid damage और exposure of the rhizome while harvesting, reduce the impact of future plant. Throwing bamboo culm on hard ground may lead to development of cracks. BAMBOO की प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं? टेंसिल स्ट्रेंथ इसके अंदर पाई जाती है, श्रिंकिंग की भी प्रॉपर्टी होती है इसके अंदर, फायर रेजिस्टेंस होता है, स्ट्रेंथ कंप्रेसिव होता है, इलेस्टिकल मॉड्यूलस है ये इसकी प्रवृत्ति, फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ होती है इसके अंदर, बेंडिंग की क्षमता होती है इसके अंदर, शेयरिंग स्ट्रेंथ होती है इसके अंदर। Working of bamboo. Bamboo can be worked with the simple, simplest tool with must be especially sharp because of highly silicified outer zone. Tool wear is considerably high. अब हम BAMBOO के उपयोग पर आते हैं। BAMBOO का मेनली उपयोग खाने में, भवन निर्माण में, कागज निर्माण में, अन्य सामानों के निर्माण में, औषधि निर्माण में इसका प्रयोग किया जाता है। Uses of bamboo. Bamboo footing for use as foundation. The bamboo poles are directly driven into the ground. They have to, however, be pre-treated for protection from rot and fungi.
Bamboo trusses for the space spanning larger distance in public utility building like schools, storage area, commercial building. Bamboo is utilized as a truss member. Bamboo has a high strength weight ratio, hence it is good alternative for the roof framing. भवन निर्माण में लकड़ी के स्थान पर बांस का बहुतायत में प्रयोग किया जाता है। पहाड़ी क्षेत्रों में तो पूरा मकान ही बांस का बनाया जाता है। बांस की छत, खंभे, दीवारें तथा नावें भी बनाई जाती हैं। Bamboo scaffolding. Since ancient times, bamboo poles have been tied together and used as scaffolding. The process of bamboo such as resilience, shape and strength make it an ideal material for the purpose. Bamboo tile roofing. This is the simplest form of bamboo roofing. The culm are split into halves. The, di- the di- diaphragms scoop, scoped out and tree run full length from eave to ridges. Other uses and values. Release 30% more oxygen in atmosphere and absorb more carbon dioxide compared to other plant. ये 30% ज़्यादा ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में रिलीज करती है और कार्बन डाइऑक्साइड का ज़्यादा अवशोषण करता है। To use in Asian cuisine, served as salad consumed in the form of soup. Various animals on the plant planet various animals on the planet use bamboo in their diet. कई एनिमल्स अपनी डाइट में bamboo को यूज़ करते हैं। Panda diet is based on bamboo exclusive. Panda की डाइट पूरी bamboo पर ही डिपेंड होती है। Medicinal use, good source of dietary fibre. Fibre has many benefit to prevent diabetes and heart disease. Diabetes heart disease में यूजफुल है ये। Bamboo leaves have antioxidant properties. Bamboo leaves में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती हैं। To control blood pressure due to abundance of potassium. इसमें पोटेशियम अधिक मात्रा में होता है, इसलिए ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। बांस के जोड़ों में एक सिलिका युक्त पदार्थ का स्रावण होता है।
जिसे वंशलोचन या तबाशीर कहते हैं। ये सफ़ेद रंग का ठोस भंगुर पदार्थ है जो आयुर्वेद में अत्यंत महत्वपूर्ण व उपयोगी माना गया है। कुछ बांसों में बेंजोइक एसिड तथा ग्लू, ग्लूकोसाइड भी मिलते हैं। Cosmetic uses to use in aromat aromat aromatherapy. Aromatherapy में ये काम आता है। A lot of cosmetics product integrate bamboo ingredient for facial and hair. बहुत सारे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट में फेशियल में और बालों में ये BAMBOO काम आता है। बांस की कई जातियों से दैनिक उपयोग के सामान, सजावट की वस्तुएं भी बनाई जाती हैं। बांस से बेतें, लाठियाँ, टोकरियाँ, छातों के दस्ताने, पंखे, चिक, सीढ़ियाँ, खिलौने, पतंग, वाद्य यंत्र, धनुष बाण, खंभे, बल्लियाँ, मेजें, कुर्सियाँ, चटाइयाँ व अन्य वस्तुएं बनाई जाती हैं। कागज़ निर्माण में कागज़ की लुगदी बनाने में बांस का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है। विभिन्न प्रकार के कागज़ जैसे लेखन के लिए, कार्डबोर्ड, पैकिंग के लिए बांस का प्रयोग किया जाता है। बांस के तरुण प्रारव मांसल व पौष्टिक होते हैं जो बड़े चाव से खाए जाते हैं। 100 ग्राम बांस में 14 कैलोरी ऊर्जा मिलती है, अतः मोटे व्यक्तियों के लिए ये उपयुक्त खाद्य है। बांस के बीजों को भी भूनकर व आटे की रोटी बनाकर खाया जाता है। जापान व चीन बांस की डिब्बा बंद खाद्य सामग्री का भारी मात्रा में निर्यात करते हैं। इस तरह से बांस हमारे लिए एनवायरमेंटली, एनवायरनमेंट फ्रेंडली है ये हमारे लिए। इसके डिसएडवांटेज क्या है? Bamboo does not lend itself to being painted because of its natural waxy coating. Excessive dyeing and bleaching of bamboo may, may diminish its structure integrity. Conclusion: Bamboo is lighter in weight than bird but is stronger than steel. पक्षियों से भी हल्का होता है वजन में ये, लेकिन ये स्टील से भी मजबूत होता है।
It take carbon dioxide and release thirty percent more oxygen than other tree. ये और पौधों से तीस परसेंट ज़्यादा ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। It grow a metre in one year and mature at in almost three year. ये एक साल में एक मीटर तक बड़ा हो जाता है, लेकिन तीस साल में ये लगभग मैच्योर हो जाता है। ये बच्चों इसके उपयोग भी हो गए, ये इसका कंक्लूजन हो गया। इस चैप्टर को बच्चों अच्छे से पढ़ लेना, दोनों वीडियो अच्छे से देख लेना। थैंक यू सो मच बच्चों, धन्यवाद बच्चों।